Welcome to online और Offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए जॉब की अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ, ये स्वीपर, लिफ्टमैन और जनरेटर ऑपरेटर की नौकरी की अपडेट लेकर आया हूँ। तो ई कोर्ट्स रिक्रूटमेंट है 2018 का। सबसे अच्छी बात है कि इस नौकरी का फॉर्म फिल करने के लिए आपका एक रुपया भी चार्जेस नहीं लगेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है और आप जो है इस नौकरी का फॉर्म ऑल इंडिया लेवल से अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप दिल्ली, गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, बिहार, छत्तीसगढ़ कोई से भी स्टेट में रहते हो, आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे तभी आपको पता चल पाएगा कि किस तरीके से अप्लाई करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कहां पर फॉर्म को भेजना है, क्योंकि इसका ऑफलाइन फॉर्म है। तो बढ़ते हैं डिटेल्स की ओर। लेकिन आप अगर अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो वीडियो के नीचे आपको लाल कलर का बटन और राइट हैंड पे बेल आइकन का बटन दिखेगा, इस पे क्लिक करके आप चैनल से जुड़ सकते हैं ताकि आपको लेटेस्ट जॉब की अपडेट मिल सके। तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर डेट की बात करेंगे तो 28/4/2018 तक आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो शाम 4 बजे तक आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। दो इसके तरीके हैं फॉर्म को फिल करने के, एक तो आप जो है डायरेक्टली फॉर्म को फिल करके कोर्ट में जाकर सबमिट कर सकते हैं और एक जो है आपको पोस्ट करने का यहाँ पर ऑप्शन भी दिया हुआ है। तो हरियाणा के झज्जर में एक कोर्ट है, वहां पर जो है आप फॉर्म डायरेक्टली जाकर सबमिट कर सकते हैं या फिर आप जो है पोस्ट भी कर सकते हैं। एड्रेस मैं आपको दे दूंगा, मुझे डिपार्टमेंट से 2 दिन लग गए कंफर्म करने में प्रॉपर एड्रेस, क्योंकि इन्होंने जो है नोटिफिकेशन में एड्रेस नहीं दिया हुआ था प्रॉपर, तो इसलिए मुझे टाइम लगा वीडियो बनाने में। तो फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर जो है कोई फी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है। तो 1/1/2018 को आपकी एज 18 से 42 साल होने चाहिए। तो भाई हरियाणा के झज्जर के जो कैंडिडेट है वो तो ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि उनको ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा अगर वो इस तरीके की जॉब के लिए जाना चाहते हैं। तो पहली बता दूं, ये जो नौकरी है कॉन्ट्रैक्ट बेस की है, परमानेंट नहीं है। अब ये डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है कि वो आपको लंबे समय तक जॉब के लिए रखें या फिर बीच में ही आपको छोड़ दे। तो पोस्ट नेम मैंने आपको बता दिया, नंबर ऑफ पोस्ट 49 पोस्ट है टोटल, जिसमें स्वीपर के लिए 41, लिफ्टमैन के लिए 4, जनरेटर ऑपरेटर के लिए 4, यानी टोटल 49 पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। सैलरी, सैलरी अभी डिसाइड नहीं है, यहाँ पर सीधी भर्ती है, आपको डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए जाना है। कब कब जाना है यह भी मैं आपको बताऊंगा, तो ये आपको इंटरव्यू के टाइम पे बताएंगे कि सैलरी कितनी होगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर जो एज मैंने आपको बता दी है तीनों पोस्ट की। स्वीपर के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर कोई भी, यहाँ पर अगर आप अनपढ़ ही नहीं है, मीन्स आपने द-, पहली पास की हो, दूसरी, पांचवी, 10वीं, कुछ भी पास किया तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको जो है स्वीपर में एक्सपीरियंस होना चाहिए। मीन्स कुछ कंपनीज ऐसी है, आपको पता ही होगा कि आपको जो एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट नहीं देती है, तो आप जो है उसके बेस पर भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स हमने काम तो किया है लेकिन हमारी कंपनी ने हमें सर्टिफिकेट नहीं दिया है, तो वो ऑटोमेटिकली ये जो डिपार्टमेंट है ऑटोमेटिकली उनसे कांटेक्ट कर लेगा और जो है आपकी डिटेल्स निकलवा लेगा कि आपने वहाँ पर काम किया है या नहीं किया हुआ। अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो, तो आपको उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आपके पास सर्टिफिकेट है या नहीं है।
यहाँ पर जो एक क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ है कि आपको जो है हिंदी में साइन करना आना चाहिए या गुरुमुखी में साइन करना आना चाहिए। तो मीन्स एक अनपढ़ भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन बस उसे साइन करना आना चाहिए हिंदी में या फिर गुरुमुखी में। अब बात करते हैं जनरेटर ऑपरेटर की। तो यहाँ पर आपको पता ही है कि ITI से जो है कोर्स होता है जनरेटर ऑपरेटर का, तो उनके यहाँ पर बेटर अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने 10वीं पास किया हुआ और 10वीं में आपका हिंदी या संस्कृत का सब्जेक्ट था और साथ में जो है आपने ITI सर्टिफिकेट है आपके पास, इसमें जनरेटर ऑपरेटर ट्रेड में या फिर ऑपरेटर ट्रेड में, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो है, यहाँ पर डिजायरेबल 2 इयर्स का एक्सपीरियंस है, पहली सुन लो, कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके पास जो है यहाँ पर जनरेटर ऑपरेटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो ITI से ये कोर्स मांगा हुआ है। आगे बढ़ते हैं तीसरी पोस्ट पर, लिफ्टमैन। लिफ्टमैन के लिए भाई यहाँ पर जो एज का क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपको 10वीं पास होना है, 10वीं में आपका जो हिंदी या संस्कृत का सब्जेक्ट होना चाहिए और साथ में जो है आपको लिफ्ट ऑपरेट करनी आनी चाहिए। मीन्स लिफ्ट ऑपरेट, ये नहीं कि आपको मैकेनिक का काम करना है, बस आपको लिफ्ट ऑपरेट करनी आनी चाहिए कि किस तरीके से लिफ्ट चलती है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर किस तरीके से फॉर्म को अप्लाई करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप जो है थोड़ा सा वेट कर सकते हैं तो मैं कल इसकी एक और वीडियो बना सकता हूं कि किस तरीके से जो है फॉर्म इसका फिल करना है। मैं एक पेपर पे जो है आपको बता दूंगा कि कौन-कौन सी डिटेल्स लिखनी है। वैसे मैं अभी भी आपको बता देता हूँ, वैसे ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप जो है खुद ही फॉर्म को फिल कर रहे हैं, क्योंकि इसका समय बहुत कम है। 28/4/2018 से पहले पहले इसका जो है यहाँ पर फॉर्म पहुँच जाना चाहिए डिपार्टमेंट पे। मुझे थोड़ा समय लग गया यार, 2 दिन एक्स्ट्रा ले लिए मैंने वीडियो बनाने में, क्योंकि डिपार्टमेंट से कंफर्मेशन चाहिए होता है। इस वजह से मैं नहीं चाहता कि आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिले, इसलिए जो है मैंने टाइम लिया। लेकिन अभी भी आपके पास 25, 26, 27, 28, 3 या 4 दिन है आपके पास, तो फॉर्म आपका जा सकता है। आप जो डायरेक्टली वहाँ पर जाकर सबमिट कर सकते हैं, जहाँ पर फॉर्म को जाना है वो मैं, मैं अभी आपको एड्रेस दे दूंगा, और जो है आप जो है पोस्ट भी कर सकते हैं। अगर आप डिफरेंट स्टेट से तो पोस्ट कर दीजिए, अगर आप हरियाणा झज्जर से हैं तो आप जो है वहाँ पर कोर्ट में जाकर सबमिट कर दें। तो यहाँ पर जो है आपका एक प्लेन पेपर लेना है। प्लेन पेपर कौन सा, ए फोर साइज का, जिस पर फोटोकॉपी होती है, सिंपल भाषा में बोले तो। तो यहाँ पर जो है आपका राइट हैंड पर आपका फोटो होना चाहिए, ठीक है, राइट हैंड पर एक पेपर के, उसमें जो आपको डिटेल्स लिखनी चाहिए, नेम, फादर्स नेम या हस्बैंड नेम अगर आप मैरिड हैं तो, date of birth, sex, education qualification, category यानी S C S T O B C आप, present and permanent address, telephone number, यहाँ पर एक्सपीरियंस अगर है तो, along with attested copies of the relevant certificates, residence proof besides one self address properly stamped envelope, should reach the office either by post और by hand well before the closing the day, before closing the date. जैसे कि मैंने आपको बताया था दो तरीके से फॉर्म को फिल करके भेज सकते हैं, तो मैंने आपको बता दिया कि फॉर्म में आपको क्या-क्या लिखना है, क्या-क्या जो है डिटेल्स देनी है। फिर भी आप एक बार इसे अच्छे से पढ़ लें। मैं इसका नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं, नहीं दे पाऊंगा, मैंने सारी डिटेल्स आपको जो नोटिफिकेशन में थी यहाँ पर दे दी है। वैसे भी आपको नोटिफिकेशन पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने कंप्लीट डिटेल्स आपको दे दी है। अब बात करते हैं यहाँ पर एड्रेस की। भाई ये एड्रेस ढूंढने में मुझे ज़्यादा समय लगा क्योंकि मैंने डिपार्टमेंट से प्रॉपर एड्रेस निकलवाया ताकि आपका जो फॉर्म है गलत एड्रेस पर ना पहुंच जाए। आपका जो यहाँ पर स्पीड पोस्ट का चार्जेस लगेगा उस दस बारह रुपये वो आपका ना वेस्ट हो, टाइम वेस्ट आपका ना हो, इसलिए जो है मैंने थोड़ा सा टाइम लिया और प्रॉपर एड्रेस आपके लिए निकाला है और ये वीडियो बनाकर मैं लेकर आपके लिए आया हूँ। तो एड्रेस जो है district and sessions court Jhajjar judicial complex Haryana Jhajjar one two four one zero three. मैंने जो है कॉन्टैक्ट किया उनको और कॉन्टैक्ट करके जो है ये मैंने एड्रेस निकलवाया है। तो दोस्तों ज़रूर अप्लाई करें इस नौकरी के लिए, मैं तो यही सजेस्ट करूंगा। और प्लीज़ अगर आप एलिजिबल नहीं है ना तो प्लीज़ यार एक दो कैंडिडेट को शेयर कर देना ताकि उनकी मदद हो सके। तो यहाँ पर अब बात करते हैं कि आपको डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए जाना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो कैसे कैसे जाना है, तो भाई स्वीपर के लिए जिनका नेम ए से स्टार्ट होता है और जे पर खत्म होता है, मीन्स मेरा नाम गौरव है, मेरा जी आ रहा है यहाँ पर, तो मेरे को इंटरव्यू के लिए जाना पड़ेगा बारह पाँच दो हज़ार अट्ठारह को इस टाइमिंग पर। इस टाइमिंग पर जो है आठ बजे से छः बजे तक, मीन्स सुबह आठ बजे से शाम छः बजे तक आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। तो भाई ज़रूर जाइए इंटरव्यू के लिए, आपको कोई भी फर्दर यहाँ पर इंफॉर्मेशन नहीं दी जाएगी, आपको डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए जाना है फॉर्म को फिल करने के बाद, फॉर्म को भेजने के बाद इन डेट्स पर। तो इसी तरीके से ये वाली डेट है जो है, ये वाला क्राइटेरिया दे रखा है, यहाँ पर नेम्स का अल्फ़ाबेट दे रखा है और टाइमिंग दे रखी है और डेट दे रखी है, और यहाँ पर यही सेम क्राइटेरिया यहाँ पर देना है। तो जिसका नाम जिससे स्टार्ट होता है, जिस जिस अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर जनरेटर ऑपरेटर की, तो सेम क्राइटेरिया जनरेटर ऑपरेटर के लिए ए से जे तक वाले बारह पाँच दो हज़ार अट्ठारह को जा सकते हैं, इतने बजे से इतने बजे तक, यानी आठ बजे से मॉर्निंग में शाम छः बजे तक। और जो है यहाँ पर जिनके अल्फ़ाबेट इनसे स्टार्ट होते हैं वो इन डेट्स पर जा सकते हैं। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं लिफ्ट मैन के लिए, तो लिफ्ट मैन का क्राइटेरिया भी सेम है। फिर भी कोई आपको फर्दर डिटेल्स चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, कल मॉर्निंग तक आपको जो है सारे कमेंट्स के रिप्लाई मिल जाएंगे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। एक जो है यहाँ पर ये डिटेल्स आप ज़रूर पढ़ना ताकि आपको जो है और क्लैरिफिकेशन यहाँ पर मिल जाए। तो कोई भी इश्यू हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, और ये जो स्क्रीन पे वीडियो आ रही है ये आप ज़रूर देखना, ये आपके मतलब की हो सकती है। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।